और कोई भी ब्रांड अच्छा हो खराब नहीं होता है जैसे कि आपने देखा यहाँ पे बजट के नुसार हर एक ब्रांड अपनी कैमरेज रखे हुए हैं हमें सबसे अच्छा कैमरा अपनी रिक्वार्मेंट्स को देखकर चुन लेना है वेल्कम फ्रेंड्स तुदनीकामरा.com चैनल और आज हम बात कर रहे हैं कि कैनन, निकान, सोनी में से किस ब्रैंड का कैमरा लेना आपको सही रहेगा तो यह जो थीनों ब्रैंड है काफी अच्छे ब्रैंड है और काफी अच्छी कैमरे बनाते हैं बट आपके लिए रहेगा तो सबसे पहले अगर कोई कैमरा अप लेने जा रहे हो और ब्रैंड आपको पता नहीं है कि किस ब्रैंड का लेना चाहिए तो सबसे important चीज़ जैसे कि मैं पहले भी करता हूँ कि अपने requirements को देखो कि आपके requirements क्या है and once your requirements are sorted out उसके बाद हम brands की बात करते हैं कि क्या वो कौन सा brand है वो किस price range में आपको क्या क्या feature दे रहा है और किस brand को आपको favor करना चाहिए so moving on हम budget से सुरू करेंगे और धीरे धीरे हम high end camera पे जाएंगे और उस वक्त उस दर्मियान आपको पता भी चल जाएगा कि आपके लिए कौन सा सबसे अच्छा brand है आप किस budget में हो आपके requirements के और उसके अनुसार आपको कौन सा camera देना चाहिए so moving on सबसे पहले हम basic से बात करते हैं budget से start करते हैं और budget में सबसे best camera अगर हम बात करें तो Nikon का D3500, Nikon का D5600 ये जो दोनों camera वो 30-40,000 के price range में fall out करते हैं और इस price range में ये दो camera से अच्छा भी कोई भी camera available नहीं है क्योंकि सबसे important चीज Nikon की खूबी क्या है Nikon की खूबी ये है कि इनके basic camera में भी optical low pass filter इन्होंने remove कर दिया है remove कर देने से भाई होता क्या है होता ये है कि जो आपको images आ रही है आपको details मिल रही है आपकी images में वो कई गुना ज़्यादा रहती है specifically आप professional से पूछो जो 100% scale पे images को देखते हैं तो जो low pass filterless camera है उसमें detailing जो रहती है काफी ज़्यादा अच्छी होती है 30 से 40,000 की अगर हम price range की बात करें तो इस particular price range में मेरे अनुस्तार सबसे best camera है Nikon का D3500 30,000 की range में और 40,000 की range में 5,600 यहाँ पे FUGXT100 camera भी आ जाता है तो अगर ये एक बहुत ही specific camera है अगर आपके पास बहुत ही limited budget है अंडर 40,000 budget है और आपको एक hybrid camera लेना है more or less you are taking this camera for creating only YouTube videos आप एक beginner हो and you do not have money right now more than 30,000 in your hand then only you should get the FUGXT100 camera क्योंकि FUG के camera के साथ एक और चकर पड़ जाता है कि उनकी lenses बहुत ज़्यादा costly है हलांकि kit lens तो आपको sustain मिल जाएगी और कुछ एक affordable lenses उन्होंने courses करी है कि announce करें जैसे परते समयम की recent lens की बात करें but more or less their lenses are too costly compared to the Canon Econ DSLR lenses तो इस affordable price range पे FUG का camera लेना बहुत ही बैमानी लगता है क्योंकि अगर हम lenses की बात कर लें तो काफी ज़्यादा costly हमें दिखती है but more or less अगर हम 30 to 40 thousand की बात करें और बहुत ही perfect still shooting machines की बात करें then we have only one name in our list is the Nikon Nikon का D3500, 5600 specific reasons अगर आप hybrid shooter हो आपके बज़ेट बहुत लो है then only you should get the FUG XT100 camera अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं कि अब हमें ये पता चल चुका है कि इस budget price range में 30 से 40,000 की price range में जो सबसे best brand है 2020 में वो है Nikon now moving on 40,000 to 50,000 price range में इस price range में सबसे best कौन सा camera है यहाँ पी जब हम 40 to 50 के पास हमारा budget रहता है तो आप ये समझो कि इस समय काफी advanced AF system की entry होती है जिसे हम DPF AF system कहते है Canon की तरफ से Canon का 202 या SL3 camera आपको आराम से 47 to 46,000 पर मिल जाएगा online sites में other than that इसमें सबसे अची बात ये रहेगी कि इसमें आपको बहुत ही fast DPF system का support मिलेगा second most attractive thing कि इसमें बहुत huge lenses की support मिलती है Canon और Nikon की lens की range बहुत ही जादा huge है और सबसे अची बात इन lenses की की काफी जादा affordable है quality भी काफी अच्छी है so more or less in the 40 to 50,000 price range आपके पास जो AF system आ रहे है बहुत ही उमदा है other than that जो lenses की range आपको मिलनी है बहुत ही जादा है तो ये जो 40 से 50,000 की price range है इसकी अगर हम बात करें तो सिर्फ एक brand है उसमें सबसे अच्छी से निकर के आता है वो है Canon का 200D2 अब आप बोलोगा की EOSN50 का नाम मैं क्यों नहीं ले रहा हूं तो मैंने comparison करा है 200D2 versus EOSN50 वो मैं link up कर दूँगा ये description में डाल दूँगा why you should take 200D2 camera instead of EOSN50 moving on 50,000 के आगे बढ़ते हैं कि 50,000 के आगे अगर हम बढ़े तो हमें कौन सा अच्छा camera मिलने वाला है तो 50-60,000 की range में अगर हम जाते हैं या 70,000 तक टच करते हैं अब range तोड़ी broad होगी बट इस price range में जो 60-70,000 की price range 50 से आगे जो हम लोग बढ़ चुके हैं यहां सबसे अच्छा camera है वो है Sony का A6100 camera why this camera is perfect अब Sony A6100 camera जो 60-70,000 की price range में आता है more or less उस price range में fallout करता है यहां पे आपको बहुत ही उमदा still shooting images की options मिलती है काफी अच्छा still images लेता है hybrid AF system all the way active रहता है either you are shooting still images और you are recording 4K video यहां पे Canon के साथ यह limitation थी 50,000 price range में कि हमें full HD video recording तो बहुत अच्छी मिल रही थी but 4K video recording उतनी अच्छी Canon नहीं देता है क्योंकि at that time the CDF system is active slow and sluggish CDAF system contrast detective system and the excessive crop factor यह दो चीज़े Canon के 4K video mode को बरबाद कर देती है आप यह 50,000-802 कि अपने price range में बहुत यह थी 4K video recording की option देगा you can record excellent 4K videos with a full time hybrid AF support हाँ अगर आप scymatographer हो अगर आपको S-lock का support चाहिए आपको hybrid log, gamma picture profiles का support चाहिए better to say HDR videos आपको record करने then you should move with the sony a6400 camera but remember कि इनकी जो output है वो 8-bit पे limited है अगर आपको 10-bit output का एक अच्छा cinematography camera चाहिए then you can try the black magic pocket 4 के cinema camera और आपको फिर higher price range पे जाना होगा so sony का a6400 camera more video oriented camera and it's recommended for video users now moving on 1,000,000 की price range में सबसे best brand कौन सा भी अबलेबल है और सबसे best camera कौन सा अबलेबल है so if you are a cinematographer, videographer I will recommend you to stick with the sony a6400 camera even at 1,000,000 price range now अगर आपके पास 1,000,000 का price range है आपकी जो priority still images है हलाग कि वो camera video भी बहुत अच्छी लेता है वो है Canon का 90D camera but 90D की जो 4K videos है वो 6400 camera के 4K videos जितनी अच्छी नहीं है reason यह है कि जो sony है वो down sampling method यूज कर रहा है Canon pixel skipping method यूज कर रहा है तो जो details है sony के videos में थोड़ी ज्यादा है जो dynamic range वो थोड़ी ज्यादा है जो low light performance है थोड़ी अच्छी है compared to the 90D camera so if you compare the video modes of course the 6400 camera have a upper hand एक लाग के price range में अगर आपको एक बहुत ही उंदा still shooting machine चाहिए then my recommendation is you should go with the Canon 90D camera एक लाग के price range में सबसे अच्छा brand कहो camera कहो कुछ भी कहलो 90D यह reason यह है यह 90D में latest 32MP की sensor लगी वो fourth generation की Canon की DPF sensor है eye tracking की बात कर लो या artificially intelligent subject tracking algorithms की बात कर लो यह camera काफी उंदा है more or less जो 32MP की sensor उसकी काफी अच्छी performance है and at the same time क्योंकि Canon का camera है तो इसकी जो lens की range वो इतनी ज्यादा है and the price is also too affordable तो यहां पर आप AF system, image quality, availability of lenses यह तीनों चीज में यह camera इतना खहरा उतरता है plus features की बात कर लो आपकी four की बहुत अच्छी videos record करता है अगर आप YouTuber हो तो आपको इससे अच्छा camera नहीं मिलने वाला and the end if you want to dig out more on videos again I am saying आपको hybrid HDR videos चाहिए आपको picture profile चाहिए then you have a Sony S7400 camera but more or less आपको YouTube purpose के लिए आपको general video recording के लिए और आपको great still images के लिए 90D लेना चाहिए so अबने अभी तक एक लाग की जो price range की बात करी उसमें सबसे entry में हमें Nikon काफी अच्छा लगा 30-40,000 की price range में फिर Canon का हमें काफी अच्छा camera मिला था उसका नाव है 200D2 camera जो की 50,000 की price range में मिलता है उसके बाद हमारे पास आती है 60-70-80,000 की price range उसमें Sony के camera काफी अच्छे निखर के आते हैं specifically I am talking about the Sony A7-100 and Sony A7-400 camera एक लाग की price range यहाँ पे 90,000 की price range में हमें मिल जाता है 90D camera it's an excellent choice for semi pro users, beginners, all that moving on, एक लाग के उपर अगर हम जम करें तो यहाँ पे सबसे अच्छा camera हमें मिलता है 1,34,000 की price range में Sony का A7-3 A7-3 is an excellent camera और 1,34,000 की price range में जो आपको यह camera मिलता है उसके साथ अगर आप Tamron के 28-75mm की RXD lens purchase कर लो तो इससे killer combo और कोई आपके हाथ में नहीं रहेगा अगर आप wedding photographer और event shooter है और if you like to shoot still images in dark or low light situation तो यह आपका जो camera है Sony का A7-3 with a 24MP sensor 5 axis inbuilt sensor shift images stabilization and 4K video recording mode और सबसे अच्छी बात की अगर आप sports shooter हो तो इसमें 10 frames per second की continuous shooting speed मिलती है with full time autofocus and auto exposure support so more or less this is a perfect machine to begin with अगर आपके पास 1,00,000 से ज्यादा budget है 1,50,000 or like 60,000 तो अगर आपके पास 2,00,000 का भी budget है then this is the best camera to begin with क्योंकि आपको एक तो A7-3 लेना होगा उसके बाद आपको 28-75MP camera on F2.8 lens और उसके बाद भी अगर आपके बास थोड़ा पैसा बज़ गया तो आप 50MP F1.8 lens ले लो तेको यह दो lenses 28-75 50MP F1.8 best event shooting kit आप क्यों कहलो यह 2020 का सबसे best camera इस price range में so more or less अगर आप 2,00,000 या 1-2,00,000 की price range की बात करो तो Sony जो है बहुत ही अच्छी तरीके से उभर के आता है so I will recommend the name of Sony in that particular price range तो हमने काफी detail में बात की कि कौन सा brand किस वक्त और किस लिए और किस price range पर काफी अच्छा है, suitable है आपके लिए आपके budget के अनुसार हमने यह guide बनाई है जिसना आपको बहुत ही clearly पता चल क्या होगा कि कौन सा brand अच्छा है किस price range पर यो काफी अच्छे products अपने रखा हुआ है और कोई भी brand अच्छा हो खराब कर देना नए हो चैनल को देख रहो तो जरूर सस्क्राइब कर लेना for future updates live news, rumors and tutorials like this. Thank you very much for watching this video.